नमस्ते, आज मैं tomato rasam बनाने जा रही हूँ और इसमें फर्स्ट में ऑयल ली। ऑयल गर्म होने के बाद mustard seeds and cumin seeds, उसके बाद ग्रीन चिल्ली, करी लीव्स। थोड़ा हमें लो फ्लेम में हमें इसको फ्राई करना है, ओके। नेक्स्ट थोड़ा सा फ्राई होने के बाद हम मैंने हींग ऐड किया, उसको इंग्लिश में एसोफोइटिडा बोलते हैं। फिर अभी और थोड़ा सा फ्राई करने दीजिए सिम में, उसको मतलब कुक करेंगे। नेक्स्ट मैंने ऐड किया टमाटो। मैंने यहाँ पर लिया टू टमाटोस, ग्रीन चिली भी टू। हम थोड़ा तीखा कम खाते हैं, आपके हिसाब से आप तीखा बढ़ा सकते हैं, चिल्ली बढ़ा सकते हैं। और ये टमाटो जो सिम में मैं मतलब पक रहा है तो मैंने ऐड किया अभी सॉल्ट, ताकि ये जल्दी पक जाए, कुक हो जाए। और ये लो फ्लेम में ऐसे कुक करना है हमें ये टमाटो, ताकि ये मतलब पेस्ट हो जाए, जैसे कि थोड़ा सा स्मूथी पेस्ट हो जाए, तो तभी हमें रसम में उसका जूस मिक्स हो जाएगा ऐसे, ओके। और फाइव से दस पाँच छः मिनट तक बस आपको कुक करना है। फिर उसके बाद मैंने इमली जो कि टैमरिन थोड़ा सा बस ली, क्योंकि ऑलरेडी हमारे हमें टमाटो में खट्टा रहता है। उसके बाद मैंने ऐड किया वाटर। ये रसम है, हम राइस के साथ हम खा मतलब तेलुगु लोग ज़्यादा प्रेफर करते हैं। उसके बाद हमें कलर के लिए और जो कि रसम में हम आ, ये मतलब ऐड करते हैं टर्मरिक पाउडर, हल्दी, इससे अच्छा कलर भी आ जाता है और हेल्थ के लिए भी अच्छा है टर्मरिक पाउडर। और थोड़ा सा बॉयल होने दीजिए, जैसे कि पाँच से दस मिनट तक, ताकि उसका जो टमाटो का जूस हो या टैमरिंड का जूस, ये सब आप पानी में और वाटर में मिक्स हो जाए अच्छे से। आप अभी टेस्ट कर सकते हैं, जैसे कि मतलब कुछ नमक कम हो या जो भी, तो उस हिसाब से आपको आपके अकॉर्डिंग ही आप एज़ पर your test मतलब आप ऐड कर सकते हैं नमक। पाँच से दस मिनट तक ऐसे सिम में आपको लो फ्लेम में बॉयल होने दीजिए वाटर को। तो ये tomato rasam जो कि तेलुगु साउथ में मतलब राइस के साथ खाते हैं। मैं तो ऐसे भी सूप की जैसे लेती हूँ, ताकि मतलब जैसे ठंड के मौसम में, बारिश के मौसम में सूप हिसाब से मतलब हींग है ना, तो तबीयत के लिए बहुत अच्छा रहता है। और डाइजेशन बहुत मतलब खाना डाइजेस्ट में भी ये हमको हेल्प होता है। बस बहुत इजीली, बहुत थोड़ी सी इंग्रेडिएंट्स में हम टमाटो का रसम बना सकते हैं इसको। Okay, thank you.